नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि आप एक नए आवेदनकर्ता हैं और आप अपना एपीएल, बीपीएल, अंत्योदय कोई सा भी राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ration card खबर, यह व्यक्ति कभी भी अपना नया राशन कार्ड नहीं बनवा पाएंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सरकार राशन कार्ड के अंतर्गत अपने नए नियम की जो गाइडलाइंस है वह जारी करने जा रही है। अब दोस्तों कौन से वे नए नियम हैं जिसके अंतर्गत ये व्यक्ति कभी भी अपना नया राशन कार्ड नहीं बनवा सकेंगे, ये संपूर्ण जानकारी राशन कार्ड से जुड़ी हुई आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको संपूर्ण जानकारी राशन कार्ड से जुड़ी हुई बताते हैं। राशन कार्ड के नियमों में बदलाव होने जा रहा है। कौन व्यक्ति अपना राशन कार्ड बनवा सकता है और कौन व्यक्ति नहीं बनवा सकता, इन नियमों को लेकर सरकार ने अपना नई गाइडलाइंस तैयार की है। यह नियम कुछ गवर्नमेंट के अंतर्गत लागू किए गए हैं और कुछ राज्य के इस नियमों को लागू करने के लिए विचार विमर्श सरकार कर रही है। सरकार के अंतर्गत 80 करोड़ से ज़्यादा राशन कार्ड लाभार्थियों को महीने में दो बार निःशुल्क राशन वितरण किया जा रहा है। इन लोगों को निःशुल्क राशन में नमक, चना, चावल, आटा, चीनी, खाने का तेल आदि दिए जा रहे हैं। यह लोग नहीं बनवा सकेंगे कभी भी अपना राशन कार्ड। दोस्तों उसके बारे में आपको बताते हैं सरकार ने क्या नए नियम यहाँ पर लागू लागू करने जा रही है। पहले पॉइंट में बताया गया है यदि आप टैक्स भरते हैं, टैक्स पेयर हैं, और दूसरे पॉइंट में बताया गया है यदि आपके घर में एसी लगी हुई है, यानी कि कंडीशनर, एयर कंडीशनर, या आपके घर में ट्रैक्टर है, गाड़ी आदि है। तीसरे पॉइंट में बताया गया है ग्रामीण क्षेत्र में दो लाख और शहरी क्षेत्र में तीन लाख से अधिक आपकी वार्षिक आय है तो व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति अपना राशन कार्ड नहीं बनवा सकेंगे। चौथे पॉइंट में बताया गया है, फोर्थ पॉइंट में, यदि आपके पास शहरी क्षेत्र में सौ वर्ग मीटर का प्लाट है या कोई वेबसाइट स्थान पर अस्सी वर्ग मीटर का प्लाट है तब भी आप अपना नया राशन कार्ड नहीं बनवा सकेंगे।
पाँचवें पॉइंट में क्या बताया गया है, सरकारी नौकरी करने वाले तथा रिटायरमेंट के बाद पेंशन लेने वाले व्यक्ति भी अपना राशन कार्ड नहीं बनवा सकते हैं, क्योंकि सरकार क्योंकि राशन कार्ड के अंतर्गत सरकार ने जो नए नियम बनाए हैं उसमें साफ तौर पर कहा गया है कि जो व्यक्ति पूर्ण रूप से सक्षम है वह अपना राशन कार्ड जैसे कि एपीएल, बीपीएल, अंत्योदय कोई सा भी अपना नया राशन कार्ड नहीं बनवा सकता है। इन बड़े राज्यों में अब आपको बता दें बताते हैं दोस्तों, ये तो हमने आपको नियम बता दिए है कि कौन व्यक्ति अपना राशन कार्ड नहीं बनवा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर ये देखिएगा, इन बड़े राज्यों में गेहूं वितरण नहीं किया जा सकेगा। सबसे पहले इसमें उत्तर प्रदेश शामिल राज्य किया गया है, उत्तराखंड, बिहार और कर्नाटका। यह वह बड़े राज्य हैं जहां पर गेहूं की मात्रा को कम खरीदी होने के कारण इन राज्यों में गेहूं वितरण नहीं किया जाएगा। सरकार अपना नियमों में साफ तौर पर यह बात कही है कि गेहूं की जगह चावल की मात्रा बढ़ाकर सभी राशन कार्ड लाभार्थियों को दिया जाएगा। अब दोस्तों इस वीडियो में हमने यहाँ पर आपको बता दिया है कि कौन से व्यक्ति हैं जो अपना राशन कार्ड नहीं बनवा सकेंगे। और दोस्तों यहाँ पर आपको ये भी बता दिया है कि किन राज्यों में गेहूं वितरण नहीं किया जाएगा सरकार के अंतर्गत किसी भी लाभार्थियों को। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।